वहीं 10 मार्च को पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव के नतीजे आएंगे, लेकिन उससे पहले सियासी पारा काफी बढ़ता जा रहा है। इसी को लेकर हमारी संवाददाता ममता चतुर्वेदी ने राज्यसभा सांसद हरनाथ सिंह यादव से खास बातचीत की। क्या कुछ कहा उन्होंने, सुनिए।
10 मार्च को नतीजे आएंगे, उसके बाद तस्वीर ये साफ होगी कि आखिरकार सरकार किसकी बन रही है, लेकिन उससे पहले सियासी घमासान शुरू हो गया है। इस पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं भारतीय जनता पार्टी से राज्यसभा सांसद हरनाथ सिंह यादव जी। अगर यूपी चुनाव की बात करें, संपन्न हो चुका है, 10 मार्च को नतीजे आएंगे, उससे पहले अखिलेश यादव ने ईवीएम को लेकर बड़ा सवाल किया है भारतीय जनता पार्टी।
अखिलेश यादव जी को एक तो ये भ्रम हो रहा है, उनको ये लग रहा है कि उनके अंदर हर, राजा हरिश्चंद्र जी की आत्मा बैठी हुई है <clears throat> और इस प्रकार की जो उनका स्तर है, प्रदेश इतने बड़े प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे, उन्हें इस प्रकार की घटिया चीज़ें नहीं बोलना चाहिए। उनकी दृष्टि में सारे अधिकारी बेईमान हैं, कर्मचारी बेईमान है, उनकी दृष्टि ईवीएम बेईमान है, क्या नाम है, चुनाव आयोग बेईमान है, पुलिस बेईमान है, सब कुछ यानी सारी संवैधानिक व्यवस्थाओं के ऊपर इस प्रकार से आक्रमण करके वो लोकतंत्र को पलीता लगाना चाहते हैं। और दूसरे ये जो उनकी बौखलाहट है वो स्वयं में ये कह रही है कि उन्होंने चुनाव चुनाव में हार को स्वीकार कर लिया गया कर लिया है पूरी तरीके से, और बुरी तरीके से उनकी चुनाव में हार होने जा रही है, इसीलिए इस प्रकार की अनर्गल बातें बोल रहे हैं।
इसके अलावा एग्जिट पोल आया है जिसमें ये तस्वीरें आ रही हैं कि उत्तर प्रदेश में बीजेपी सरकार की वापसी हो सकती है। जयंत चौधरी कह रहे हैं कि मैं एग्जिट पोल नहीं मानता।
यह तो जयंत चौधरी के ऊपर वो नहीं मानते, तो बहुत से उनके जैसे बहुत से ऐसे लोग होंगे जो नहीं विश्वास करते, तो इसमें कोई विशेष बात नहीं है। लेकिन जयंत चौधरी जी को मैं इतना ज़रूर बताना चाहता हूँ कि समाजवादी पार्टी का पूरा इतिहास आदरणीय मुलायम सिंह जी से लेकर के अखिलेश यादव जी के देख अनेक लोगों से उन्होंने समझौते किए हैं, उन्होंने अनेक लोगों के साथ जो है उनके साथ मिलकर के चुनाव लड़े हैं, सबके साथ समाजवादी पार्टी ने विश्वासघात किया है और उनको ठिकाने लगा दिया। वही इतिहास जो है जयंत चौधरी जी के साथ होने वाला है। जयंत चौधरी जी और कल के बाद पश्चाताप करेंगे।
देखा जाए तो 10 मार्च को ये साफ होगा कि सरकार किसकी बनेगी, लेकिन जिस तरीके से उत्तर प्रदेश में सियासी घमासान मचा हुआ है, अब ईवीएम को लेकर लगातार आरोप प्रत्यारोप का सिलसिला शुरू हो गया है, एग्जिट पोल में यूपी में बीजेपी वापसी कर रही है, लेकिन आपको क्या लगता है कि जो एग्जिट पोल में दिखाई दे रहा है, क्या यूपी की जनता हकीकत में परिवर्तित करेगी?
<clears throat> देखिए, पिछले पाँच वर्षों में आदरणीय योगी जी के नेतृत्व में कानून व्यवस्था के नाम पर, जन कल्याणकारी योजनाओं के नाम पर, गरीब के लिए, गांव के लिए, किसान के लिए, मजदूर के लिए, नौजवान साथियों के लिए जिस तरीके से उनकी समस्याओं को हल करने के लिए उच्च मानदंड स्थापित किए हैं, उसके आधार पर भारत क्या नाम है उत्तर प्रदेश की जनता ने भारी बहुमत से सरकार लाने के लिए भाजपा के पक्ष में मतदान किया है। उसके आधार पर हम सुनिश्चित तौर से ये कहते हैं कि भाजपा की सरकार बनेगी।
वक्त देने के लिए शुक्रिया। तो आप सुन रहे थे सांसद हरनाथ सिंह यादव जी को, जिनका साफ तौर पर कहना है कि ईवीएम को लेकर जिस तरीके से अफवाह फैला रहे हैं उसको लेकर चुनाव आयोग को भी कार्रवाई करना चाहिए। हालांकि जिस तरीके से लगातार सियासी घमासान मचा हुआ है, 10 मार्च को तस्वीरें साफ हो जाएंगी कि आखिरकार उत्तर प्रदेश की जनता ने किस पार्टी पर भरोसा जताया है। कैमरा पर्सन कमल के साथ ममता चतुर्वेदी, Jantantra tv, दिल्ली।
खबरों के निष्पक्ष विश्लेषण के लिए सब्सक्राइब करें Jantantra TV and press the bell icon. Never miss any update.
Download कीजिए Jantantra tv ऐप को, जो कि अवेलेबल है गूगल प्ले और ऐप स्टोर पर। अधिक जानकारी के लिए अभी डाउनलोड करें।